तुम चाहा थो भाई चारा, उल्लू हो! बटी हो प्याल तो जई हो मारा, उल्लू हो! समय का समझो या रिसारा, उल्लू हो! तुम हू मारो हाढ करा रा, उल्लू हो! दरसल राज सभा में All India मजलिसे तिहादू मुसलमीन ने महा गडबंधन को समर्थन क्या दे दिया कि गोधी मीडिया के पेट में दर्ध होने लगा हमारे खाथ प्रोग्राम हमारा हिंदोस्तान जरूर देखें मैं मुहमा सेफ और आप देख रहे हैं 24 तक न्योज लोगतंत्र और हमारा समवेधाने का दिकार हमारा हिंदोस्तान भारत के सभी राजनीतिक दल भारतिय समवेधान के दाइरे में रहकर राजनीती करते हैं वो चाहे भले ही आपसी मदभेद और विचारधारा से अलग हो मगर मकसद सिर्फ एक ही रहता है सत्ता पाना इसलिए हम लगातार कहते हैं कि राजनीतिक दल एक दूसरे की लाख बुराई करे मगर जरूरत पढ़ने पर एक दूसरे से गड़बंधन करके भले ही आपसी मदभेद और विचारधारा से अलग हो मगर मकसद सिर्फ एक ही रहता है सत्ता पाना इसलिए हम लगातार कहते हैं कि राजनीतिक दल एक दूसरे की लाख बुराई करे मगर जरूरत पढ़ने पर एक दूसरे से गड़बंधन कर लेते हैं या भारती राजनीती में नया नहीं है आजादी के बास सही जोड़ तोड़ की राजनीती चली आ रही है मगर ताजुत तब होता है जब आज कोई पार्टी भाजपा के सिवा किसी अन पार्टी से गड़बंधन कर दी है तो साज का गोदी मीडिया उस पर ऐसा भौकता है जैसे इतिहास के पन्नों में या पहली बार हुआ है जबकि भारत के जिन राजों में भाजपा सरकार है लगभख सभी राजों में गड़बंधन की सरकार है मगर विकाव मीडिया को तो अपने आखा को खुस करने के लिए गला फाड़ना है हाल ही में हुए चार राजों की सोला सीटों के राजसभा चुनाओं में महराष्ट के आल इंडिया मलिसे त्यादल मसलिमीन के दो विधायक ने पार्टी हाई कमान यानि असदुद दिन अवैसी के कहने पर कांग्रेस वास्यू सेना के गड़बंधन को ओट क्या कर दिया कि टीवी चेनलों पर जैसे भगवा का अपमान हो गया भाईजान को उद्व ठाकरे अच्छे लगने लगे जैसे मामले टीवी चेनलों पर चलने लगा इन बेवकूफों की नजर में अवैसी ने कोई एतिहासी कार भारत की भूमी पर कर दिखाया हो जबकि M.I.M. से मुंबई नेता वा सांसाद इंतिया जलील ने साफ सब्दों में कहा है कि गट बंधन को उट करेंगे सियुसेना से हमारे मदभेत वैसे ही रहेंगे लेकिन गोदी मीडिया को क्या? ऐसा लगा जैसे सियुसेना को पाकिस्तानी राजनितिक दल ने समर्थन कर दिया हो मगर मामला कुछ भी हो आल इंडिया मजरी से त्यादल मुसलमीन की समर्थन से कांग्रेस परत्यासी यानि इमरान परताबगडी की जीत हुई है भले ही इमरान ने जीतने के बाद एमायब के परमुख आसदुद दिनवैसी को धनवाद ना कहा हो मगर आसुद दिनवैसी ने जीन मकसद से गड़ बंधन को समर्थन दिया उसमें वह कामियाब हो गए आसुद दिनवैसी पहले ही कह चुके हैं कि हमने सिर्फ भाजपा को हराने के लिए गड़ बंधन को समर्थन दिया है ऐसे में टीवी चेनलों पर बैठें एंकर गलाप फाड़ फाड़ कर हिंदु हर्दे समराथ बाला साहे ठाकरे की पार्टी ने भगवा का अपमान कर दिया जैसे खबर चला कर हिंदू की भावनाओं को तो भड़का ही रहे हैं साथ ही साथ देश में दो समदाई के बीज की दूरी को खाई बनाने का भी परियास कर रहे हैं और इन पर लगाम लगाने वाले खुद मजा लेकर देखकर देश को बाटने का परियास में मस्त हैं देश के ऐसी हालात कभी होगी ये सपने में भी नहीं सोचा था ऐसे में एक सेर किसी सायर का याद आया जब इनसाफ जालिमों की हिमायत में जाएगा ये हाल है तो कौन अदालक में जाएगा ऐसे दुरभाग पूर्ड समय में रफीक सादानी का या सेर तेजिस से सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है अब आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी कमेंट बोक्स पे जाएए अपना राय दीजिए और अपने दोस्तों को इस वीडियो को सेर कीजिए नए है तो सस्क्राइब कर लीजिए और हाँ गोदी मीडिया से उतना ही नजदीकी बना लीजिए जैसे अपने परिवार से क्योंकि अ